अपने एकाउंट से पैसे निकालने के लिए जाया तर लोग चेक काही इस्तमाल करते हैं कियोंकि चेक से एक बड़ा एमाउंट निकला जा सकता है लेकिन काफी सारे ऐसे लोग है जिनको चेक इस्तमाल करना नहीं आता है वो नहीं जानते हैं कि चेक से कैसे पैसे निकला आता तो आज मैं इंजिनियर राजा और मैं आप से सज्जेस्ट करता हूं कि अभी तक आपने मेरे यूटूब चैनल को सब्सक्राब कर लिजे और इस तरीका करने आने या वीडियो पाई आप पर जाना तो आज के वीडियो में मैं आपको एस्टेप बेस्टेप और डिटेल्स मे निकालेंगे। चले वीडियो को सुरू करते हैं। SHUT UP AND SIT DOWN जेक से परेसे निकालने के तीन सिट्वीशन हो सकते हैं पहला है कि आप अपने बैंक से अपने चेक से खुद कैस निकाल सकते हैं और दूसरा है कि आपको कोई चेक दिया है तो उसको आप कैस करवा सकते हैं और तीसरा है कि आपको कोई चेक दिया है तो आप उसको बैंक एक काउंट में ट्रांसपर करवा सकते हैं पहला situation आजाता है आपको कि अगर आप checkbook से परिसान निकालना चाहते हैं तो आप कैसे निकालेंगे सबसे पहले यहाँ पे date, month और year डालेंगे जो भी date है जैसे आज एक March है तो यहाँ पे 1,3,2,021 लिखेंगे दूसरा option आजाता है यहाँ आपको pay का अगर आप खुद निकालना चाहते हैं तो यहाँ पे self लिखेंगे अगर आप किसी person को देना चाहते हैं किसी company को देना चाहते हैं यह चेक बना के तो वह person उस company के नाम यहाँ पे पूरा detail में यहाँ पे डालेंगे अगर आप खुद निकालना चाहते हैं तो यहां पर डालेंगे self यहां पर हमको self लिखना है इस पे में मिला के इसको अगर आपको नीचे नकर करने ही लिखना है इसके वादि इसमें कुछ इस तरीका से आपको लाइनिंग घिज देना है इसके बाद हमें अगर यहां से कितने प्रेसी निकालने है वो डालने जैसे हमको यहां पे तीन लाग रुपी निकालने है तो हम यहां पर लिख देंगे थिरी लाग रुपीस अली तो यहां पर आप इसको हिंदी में भी लिख सकते हैं और यहां पर आपको लिख देना है और लेकिन कुछ लिमिट होती है द्सें-पंदरा-लाख रुप्य होते हैं तो आपको इसके बनी अिस के करना है कि इस तरीकstände और सर्णतर नीचे में करते हैं और विश네 expects है इस तरुका सी आपको वही करना है जो आपको बैंक में हो तो वही आपको यहां sounds आक सोन जान लेज़ाइब अगर आप से कोई पर्टोन आपको शेख का नंबर मांगता कि क्या चेक का नंबर बताएं तो वह चेक का नंबर आप यह बता सकते हैं 422662 यह चेक का नंबर आप उस परसोन को बता सकते हैं जैसे इस ब्रांच की लीमिट है 10 लाग रूपिय अगर हम किसी और बैंक से इस पैसर को निकालेंगे तब सेल्फ चेक यहां पर आपका रेडी है आपको दो काम और कर लेनी है यहां पीछे सैट में आपको सिगनेचर कर लेनी है तो बेक सैट में आप यहां पर दो सिगनेचर करेंगे अगर सामने वाला सिगनेचर आपको अच्छी तरीका से मेच नहीं हो तो बेक वाला सिगनेचर की या आपको कोई IR-D नहीं देनी होती है, जो ही फिलब करना होता है, बस आपको यहीं पर फिलब करना होता है, और जैसे ही वहाँ पाप केस कॉंट्र पर दे दीजेगा, तो बस आपको वहाँ पे केस मिल जाएगी, इस चेक से आप होम बरांच से भी पैसे निकाल सकते हैं यह आपका जो भी बरांच है जहाँ आप आप एकांट ओपनिंग करवाये हैं वहां से भी पैसे निकाल सकते हैं और इसके अलावा जो भी एस्टेट बरांच है जहां भी वहां जाकर भी आप इस चेक से पैसे निकाल स यहां पर देखिए यहां मेरे नेम है यहां पर देट है और यहां पर जो हमें चेक दिये हैं उसका यहां पर सिगनेचर है और जो एमांट हमको यह दिया है वह यहां पर देखिए सब्द में लिखा हुआ और यहां पर देखिए उनके सिगनेचर है अब बात आती है कि इससे ह पर डल गई हैं इससे तीन मेंने के अंदर इंडर में हम इससे पैसे निकाल सकते हैं नहीं तो यह कोी तो आप इसको cash नहीं करा सकते हैं, अगर यह अगर line नहीं लगी हुई है, तो आप इसको cash भी करा सकते हैं, cash लेने के लिए इसी नाम से हमेरे पास ID होने चाहिए, और इसी नाम से हम ID लेंगे और इसके साथ हमको pin करनी है, इसके साथ हमको लगानी है, इसके बाद हम उसमे वा полне सरेहां पर भी हुई है। बस इसके अलावा हमें कोई आइड़ी लेनी होती है या सी इसे नाम से उस میں अपना मवाइल नंबर और अपना सीक्नेचर करके बस इसके साथ लगानी होती है अब बात आती है तीसरी सिचुएशन की हमें कोई चेक देता है और यहां पे लाइन लगी हुई है और इस तरीका से लिखा हुआ है तरीका से अगर लाइन बनी हुई है तो इससे पैसे कैसे निकालेंगे तो इससे पड़ी से निकारने के लिए आपाऊंट में लिए है उस बेंट में जाएंगे और वहां पर आपको आपको एक फर्म मिलेगा वहां पर लिखा रहvit है चेक भुक का ऊप्सनुन वहां पर चेक जो और कैस का त्थ्युक का कैस्ट रहसी है स्लीप में दो पार्ट होती है दो पार्ट में एक पार्ट को आपको बैंक देना है और एक पार्ट को अपने पास रखना है अपने रिकॉर्ड के लिए फोर्म जो है आपको जो है यह वाला जो है आपको चेक है इसमें आपको एटेश करके पिन लगा के आपको वहां पर प यह चेक्ट कर देंगे तो बैंक वाले उसमें और चेक बॉक्स में निकालके आपसे इक और पैसे ट्रानसपर कर देते हैं आज के वीडियो में आपने जाना कि किस तरी कैसे हम चेप को भरेंगे और उससे पैसे निकालेंगे आज आज को लाइक करें आपने फ्रेंट के साथ से करें अगर आपके दिल में कोई क्वेशन हो तो नीचे कोमेंट बाक्स में जाके कोमेंट करके पूछ सकते हैं